आज से एक दो साल पहले भी मैंने इन्हीं फंड्स के बारे में बात की थी और आज भी मैं इन्हीं फंड्स के बारे में बात करूंगा। मेरी पर्सनल चॉइस की जहां पे बात आती है favourite small cap funds, best small cap funds की, तो वहाँ पे Nippon small cap fund, Kotak small cap fund, Axis small cap fund और S B I small cap fund, ये चार small cap funds ज़रूर आते हैं। quant की बात आती है, लेकिन quant को मैं यहाँ पे इसलिए नहीं रखता हूँ क्योंकि quant जो small cap fund है वो सबके लिए नहीं है। मेरे पोर्टफोलियो में quant है, डिस्क्लेमर के लिए बता रहा हूँ, कोई भी ये टिप्स मैं यहाँ पे नहीं दे रहा हूँ, कोई रिकमेंडेशन ये नहीं है फंड्स का, ये बस एजुकेशनल पर्पस के लिए बता रहा हूँ। आप कोई भी डिसीजन लेते हो इन्वेस्टमेंट का तो अपनी सोच समझ समझदारी के साथ लेना, अगर मेरे या किसी और की बात सुनकर लोगे तो नुकसान कर लोगे। quant इसलिए मैं नहीं बता बोलता हूँ quant के बारे में क्योंकि quant जो का जो small cap fund है या quant के दूसरे फंड्स भी वो सारे इन्वेस्टर के लिए नहीं है। बहुत वॉलेटाइल फंड्स होते हैं, इंडेक्स के मुकाबले में भी देखते हो तो बीटा इनका हाई रहता है और ऐसे टर्नओवर रेशियो तो हाई रहता ही है, तो बहुत फ्रीक्वेंटली पोर्टफोलियो को चेंज करते हैं, इसलिए वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहती है, प्राइस फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा होता है, इनके यूनिट्स का एनएवी बहुत फ्लक्चुएट करता है, तो इस कारण जो इन्वेस्टर है वॉलेटिलिटी नहीं झेल सकते हैं तो डर के एग्जिट करके नुकसान कर लेंगे, लेकिन जो वॉलेटिलिटी झेल सकते हैं उनके लिए इस लिस्ट में पांचवा फंड quant जरूर हो जाता है क्योंकि बहुत तगड़ा परफॉर्म करता है, बहुत बढ़िया रिटर्न देता है अगर होल्ड कर लिया जाए वॉलेटिलिटी के दौरान तो। लेकिन अगर इसको साइड करते हैं तो जनरली सारे इन्वेस्टर, नॉर्मली सारे इन्वेस्टर के लिए जो बेस्ट फंड्स हो जाते हैं mutual funds small cap category में, वो निप्पॉन, एसबीआई, कोटक और एक्सिस हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि बाकी सारे फंड्स के मुकाबले में ये चार फंड्स जो है वो काफ़ी पुराने टाइम से इंडस्ट्री के अंदर अवेलेबल है, स्कीम अवेलेबल है। As a small cap fund quant भी 2018 के बाद से है, लेकिन इन स्कीम्स की बात करते हैं तो कोई 2013 से है, कोई 2010 से है, कोई 2007 से है, तो काफ़ी टाइम से ये चारों स्कीम अवेलेबल है। अगर रिटर्न वाइज भी बात करते हैं तो जो एक्सपेक्टेशन होती है एक स्मॉल कैप स्कीम से, अगर सिंस इंसेप्शन रिटर्न भी देखते हैं या 10 साल, 8 साल, 5 साल का रिटर्न भी देखते हैं, तो ये जो चारों के चारों फंड्स हैं वो काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म कर रहे हैं और एक्सपेक्टेशन से काफ़ी पॉइंट्स अच्छे रिटर्न इन्वेस्टर को बना के दे रहे हैं। सारे लोग फेसबुक पे भी क्वेश्चन करते हैं कि ऐसे फंड्स बताइए जिससे मैं लाइफ टाइम के लिए इन्वेस्टेड रहा जा सके, या ऐसे फंड बताइए जिसमें लॉन्ग टर्म तक 10 साल 15 साल तक इन्वेस्टेड रहे और अच्छा पैसा बन जाए।
तो ये जो फंड्स स्कीम है, ये चारों की अगर हम बात करते हैं या पांचों की बात करते हैं, अगर 15 साल तक इसके अंदर इन्वेस्टेड रहा जाए, 10 से 15 साल तक इन्वेस्टेड रहा जाए, तो काफ़ी ज़बरदस्त पैसा इन स्कीम्स ने पीछे भी बना के दिया है और आगे भी कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है इनकी भयंकर पैसा बना के देने की, इवन quant के अंदर भी इन्वेस्टेड रहा जाए तो। और अगर जहाँ तक बात आती है लाइफ टाइम के लिए इन्वेस्टेड रहने की, तो डेफिनेटली इन स्कीम्स के अंदर अगर अभी से आपकी लाइफ आगे 30 40 50 साल के लिए भी बची हुई है तो आगे इतने सालों तक भी इन्वेस्टेड रहा जा सकता है। इवन उसके बाद नेक्स्ट जनरेशन को भी ट्रांसफ़र किया जाता है इन जा सकता है इन स्कीम्स को, या फिर इस कैटेगरी की स्कीम्स को, स्मॉल कैप कैटेगरी की स्कीम्स को। पुराने समय से स्कीम है, इसका मतलब ये नहीं कि बस जो पुराना स्कीम है उसके अंदर जाके इन्वेस्ट। पुराने समय से स्कीम होने से फ़ायदा ये है कि लंबे समय से ये मार्केट के अंदर अवेलेबल है। इन चारों में से कुछ स्कीम है जिसने 2008 का भी क्रैश झेला है, 2014 की भी, 2014 वाला जो टर्न अराउंड हुआ था गवर्नमेंट में, वो वॉलेटिलिटी तो सबने झेला है। 2016-17 के बीच डिमोनेटाइजेशन सबने झेला है। उसके अलावा जो cold war, cold war, trade war हो रहा था चाइना अमेरिका के बीच में उन्नीस अठारह के दौरान में, सारे फंड्स ने वो झेला है उस टाइम की वॉलेटिलिटी। 2020 की वॉलेटिलिटी सारे फंड्स ने, 2022 की वॉलेटिलिटी सारे फंड्स ने झेला है। तो लंबे समय से मार्केट में होने का कोई स्कीम अगर लंबे समय से मार्केट में है और इतने सारे क्रैशेस वॉलेटिलिटी वो झेल चुकी है, फिर भी लॉन्ग टर्म में उसके जो रिटर्न्स है वो काफ़ी अच्छे हैं। इससे ये प्रूव होता है, ऊपर ऊपर आप ये चीज़ें देख सकते हो कि लॉन्ग टर्म में इस स्कीम की जो स्ट्रेटजी है वो अच्छी चल रही है। तभी तो इतने ख़राब सिनेरियोज होने के बाद भी, small cap fund होने के बाद भी रिटर्न्स इतने बढ़िया दे रही है। तो ये एक थोड़ा सा फेवर में इन फंड्स के काम करते हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने कहा, क्योंकि इनका बीटा भी अच्छा है और अल्फ़ा भी अच्छा जनरेट करके शॉर्ट टर्म में एक दो तीन साल में अल्फ़ा थोड़ा सा कम ऊपर नीचे होता है, लेकिन ऐसे लॉन्ग टर्म अल्फ़ा इनका काफ़ी बढ़िया है। बीटा अच्छा है, अल्फ़ा अच्छा है, काफ़ी पुराने टाइम से चलती आ रही है, अपने जो स्ट्रेटजी है उसको प्रूव किया हुआ है, इससे ज़्यादा क्या चाहिए। तो इसलिए अगर पर्सनल पोर्टफोलियो की बात करूं तो मैंने कई बार बताया निपॉन है मेरे पोर्टफोलियो में, quant भी है, और आगे तीसरा कोई फंड ऐड करना होगा तो इन्हीं बाकी जो तीन फंड्स बच जाते हैं, एक्सिस, एस बी आई और कोटक, इन्हीं तीनों में से कोई स्कीम आएगा। रिकमेंडेशन नहीं है, फिर से बता रहा हूँ, एजुकेशनल पर्पस के लिए बना रहा हूँ वीडियो, लेकिन समझो इन चीज़ों को कि लॉन्ग टर्म से फंड जो अवेलेबल है वो शॉर्ट टर्म के फंड से ज़्यादा भरोसेमंद होते हैं, जब तक कि कोई एक्सेप्शनल चीज़ शॉर्ट टर्म वाले फंड नहीं दे रही, जैसे कि quant पाँच साल छः साल से ही अवेलेबल है, लेकिन एक्सेप्शनल रिटर्न्स बना रहे हैं क्योंकि इनकी स्ट्रैटेजी भी बाकी फंड से अलग है। तो ये सारी चीज़ें हैं और ये फंड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट किया जाता है, अपनी स्टडी करें, रिसर्च करें, समझें कि क्यों बेहतर है और क्या इन्वेस्ट किया जा सकता है। आपके रिस्क के अकॉर्डिंग, टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग होता है, तो आप देख सकते हो इन्वेस्टमेंट करने। बहुत सारे लोग स्ट्रेस टेस्ट को लेके परेशान हो जाते हैं, तो उससे परेशान होने की जरूरत नहीं। मैंने पहले ही वीडियो में बताया कि वो एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है। अभी जिस तरीके की अवेयरनेस फाइनेंस को लेके बढ़ रही है, बहुत मुश्किल है कि 25% का भी एक समय में एक दिन में रिडम्पशन लोड आए किसी स्कीम के ऊपर, और 50% तो बहुत दूर की बात है। लोड आएगा भी तो जैसे आज आया 1%, कल आया 3%, परसों 2%, फिर 1%, फिर 4%, तो स्प्रेड होके कई दिनों में आएगा। एक दिन में 25% का लोड नहीं आने वाला। इसलिए लिक्विडिटी को लेकर परेशान होने की जरूरत नहीं है।